हेलो एवरीवन, ये है वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आप देख रहे हैं autocad tutorial सीरीज़। आज हम केवल दो कमांड सीखेंगे, चैम्बर और फिलेट। इन दोनों का काम क्या होता है पहले वो डिस्कस कर लेते हैं। मान लीजिए कोई रेक्टेंगल शेप है और कोई कॉर्नर है हमारे पास, तो कॉर्नर में अगर हमें राउंड शेप देनी है तो हम करते हैं फिलेट का काम, और अगर अगर हमें इस तरह से कोई फ्लैट लाइन देनी होती है तो उसको बोलते हैं चैम्बर। इसको बोलते हैं फिलेट और इसको बोलते हैं हम चैम्बर। तो अब इसी को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, रेक्टेंगल बना लेते हैं। मैं बना लेता हूँ वन थाउजेंड बाय वन थाउजेंड का रेक्टेंगल। सॉरी, वन थाउजेंड का नहीं बन पाया, हंड्रेड का बन गया। इसको रेज कर देते हैं, ठीक है। रेक्टेंगल के लिए आर ई सी एंटर, और मैंने यहाँ क्लिक किया और टाइप किया वन थाउजेंड, टैब दबा के दूसरी डायरेक्शन में आ गया वन थाउजेंड एंटर। इसी रेक्टेंगल को हम कॉपी कर लेते हैं। ये रहा हमारे पास दो रेक्टेंगल है, दोनों में हम एक में फिलेट और एक में चैम्बर यूज़ करेंगे। सबसे पहले हम यूज़ करते हैं फिलेट, फिलेट कमांड जो होता है एफ से, ठीक है। तो हमें एफ प्रेस करना है, एंटर, उसके बाद राइट क्लिक करना है और हम देखेंगे रेडियस, ठीक है। तो रेडियस ये मांग रहा है तो मैं रेडियस डाल देता हूँ फाइव हंड्रेड, एंटर। अब मैं फर्स्ट लाइन पे क्लिक करूँगा और सेकंड लाइन पे क्लिक करूँगा। ये देखिए फाइव हंड्रेड रेडियस का मतलब है इस सर्कुलर शेप को अगर कंप्लीट करते हो आप तो इसकी रेडियस कितनी है, फाइव हंड्रेड। आप देख सकते हो वैसे भी हमारा ये थाउजेंड बाय थाउजेंड का स्क्वायर था तो ये हमारा फाइव हंड्रेड होगा, ठीक है। इसी तरह अब चलते हैं हम चैम्बर में। तो चैम्बर के लिए हम टाइप करेंगे, चैम्बर के लिए होता है सी एच ए चैम्बर, तो हमने सी एच ए एंटर किया, इसको ज़रा ध्यान से देखिएगा, और राइट क्लिक किया और हमने लिया डिस्टेंस। तो पहला है कि डिस्टेंस हमेशा यहाँ से मेजर करेगा क्योंकि हम जॉइंट बना रहे हैं, तो यही डिस्टेंस पूछ रहा है फर्स्ट लाइन का। मान लीजिए हमने डाल दिया टू हंड्रेड, एंटर। अब सेकंड डिस्टेंस मांग रहा है, हमने डाल दिया थ्री हंड्रेड, एंटर। अब हम फर्स्ट लाइन पर क्लिक करेंगे टू हंड्रेड वाली और थ्री हंड्रेड वाली लाइन पे, ठीक है। अब ज़रा डिस्टेंस मेजर करके देखते हैं हम। ये होना चाहिए हमारा सेवन हंड्रेड और ये होना चाहिए हमारा एट हंड्रेड, एट हंड्रेड और सेवन हंड्रेड, क्योंकि हमने जो फर्स्ट डिस्टेंस डाला था टू हंड्रेड और सेकंड डिस्टेंस डाला था थ्री हंड्रेड। और फर्स्ट लाइन पे इस पर क्लिक किया और सेकंड लाइन पे इस पर क्लिक किया, इस तरह से चैम्बर बन गया। ज़रा डिस्टेंस इसको हम व्यूज़ का ठीक कर लेते हैं। यहाँ से क्लिक करेंगे, मॉडिफाई में जाएंगे, टेक्स्ट टैब में जाएंगे, टेक्स्ट को कर लेते हैं पचास, एरो में जाएंगे, इसको भी कर लेते हैं पचास, ओके। और हम यहाँ से करते हैं सेट, ये हो गया।
ठीक है, इस तरह से एक एंगल से भी हम चैम्बर दे सकते हैं, जैसे C H A enter, right click angle, ये पूछ रहे हैं फर्स्ट चैम्बर लाइन। ऑटोकैड बहुत ईजी है, आप बस कमांड में जो लिखा है वो पढ़िए। देखिए लिखा हुआ है यहाँ पे कि length of the first chamber, first length of the chamber, तो मैंने यहाँ डाल दिया 300। फिर पूछ रहे हैं जो लेंथ है उसकी चैम्बर से एंगल, तो 45 डाल देते हैं। अब मैं फर्स्ट लाइन पे क्लिक करूँगा, सेकंड लाइन पे क्लिक करूँगा और ये चैम्बर बन जाएगा। और अगर यहाँ पर मैं एक लाइन खींचूँ और इसका एंगल मेज़र करूँ तो ये है हमारा 45 डिग्री। तो इस तरह से हम चैम्बर और फिलेट कमांड यूज़ करते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो, आपकी हेल्प हुई तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें, बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें और कमेंट करना ना भूलें। थैंक।